हेलो चिल्ड्रन, कुसुम मैम की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम सेकंड क्लास के Math का Ch 10 गिनो समूह में के अंदर आने वाले सवालों को हल करना सीखेंगे। हम इसमें संख्याओं का अंदाजा लगाना भी सीखेंगे, अंदाजे से उनको गिनना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें ताकि ये कंसेप्ट अच्छी तरह से क्लियर हो सके। अगर आप अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में दिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। लेट्स स्टार्ट चैप्टर 10 गिनो समूह में। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले है देखो और संख्या का अंदाजा लगाओ। यहाँ पर कुछ चीजें दे रखी है, जैसे कि ये कप दे रखे हैं, इन्हें गिनना नहीं है, सिर्फ अंदाजा लगाकर बताना है कि ये टोटल कितने हैं। तो एक बार यहाँ पर देखो, ये लड़की कहती है कि क्या तुम अंदाजा लगा सकते हो यहाँ कितने कप है। ये लड़का कहता है, यहाँ देखो, ये कहता है 3 और 3 हुए 6 कप, 4 कप नीचे हैं तो कुल 10 कप होने चाहिए, ऐसे कहता है। देखो 3, ये 3 कप और 3 यहाँ पर है, 3 और 3 6 और 4 कप कहता है नीचे है, तो ये 10 कप होने चाहिए। तो इसका अंदाजा बताओ, बिल्कुल सही था क्या? हम्म, यस, इसका अंदाजा बिल्कुल सही था, ये 10 कप है। अब आगे यहाँ पर देखो, ये लड़की कह रही है क्या तुम अंदाजा लगा सकते हो कितने जोड़ी जूते हैं, इससे कह रही है। अब ये देखिए, अब ये क्या कहेगी कि यहाँ 3 लाइनें हैं और हर लाइन में 3 जोड़ी जूते हैं, इसलिए यहाँ 9 जोड़ी जूते हैं। तो यहाँ पर देखो कुछ शूज दे रखे हैं, है ना। तो अब ये अंदाजा लगाना है इसको कि ये कितने जोड़ी जो है शूज होंगे, है ना। तो कितने जोड़ी हो सकते हैं ये बताओ। देखो 3 लाइनें, 3 3 जो है इनके अंदर है और ये लाइनें हैं 3, इसलिए इसको कैसे जोड़ा इसने, 3 गुणा 3 करके कर दिया इसने। ऐसे भी कर सकते हैं या फिर हम ऐसे भी जोड़ सकते हैं 3 जमा 3 जमा 3, ठीक है, 3 3 6 3 9, यानी कि ये 3 3 में 3 जोड़ दिए 6, ये 3 में 3 जोड़ दिए 9। या फिर हम बच्चों ऐसे भी कर सकते हैं 3 गुणा 3, 3 का पहाड़ा भी 3 तक पढ़ सकते हैं, तब भी 3 तिया 9, ये 9 जोड़ी जूते जो हैं वो होंगे। अब आगे कहा इसने, देखो किस तरह अलग-अलग चीजें समूहों में रखी हैं, बिना हर चीज को गिने इनकी संख्या का अंदाजा लगाओ। तो यहाँ देखो बच्चों, अलग-अलग समूह में चीजें रखी हैं, जैसे कि यहाँ पर स्पून रखी है। सबसे पहले हम स्पून का यानी कि चम्मच का अंदाजा लगाएंगे। यहाँ पर देखिए कितने समूह बना रखे हैं इसके, एक, दो, तीन समूह है है ना? और हर समूह में चम्मच कितनी है? देखो, पांच इस लाइन में, पांच इस लाइन में, कितनी हो गई? दस। यानी कि हर समूह में चम्मच है दस। कुल चम्मच कितनी हुई फिर? दस। ये दस ये यहाँ पर है, दस यहाँ पर, कितनी होगी? दस, दस बीस और दस तीस हो गई। या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं दस गुणा तीन करके, दस दिया तीस, तो ये टोटल तीस चम्मच जो है वो हो जाएंगे। अब यहाँ दे रखे हैं कुछ ग्लास। अब ग्लास के पहले तो समूह देखते हैं कि कितने समूह में गिलास हैं। हम्म, एक, दो, तीन, चार, चार समूह गिलास के हैं, है ना? और गिलास कितने हैं? हर समूह में तीन तीन गिलास है, ठीक है। तो तीन बार जो है हम तीन तीन गिलास है, तीन को चार बार जो है जोड़ सकते हैं, तीन तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, है ना। तो टोटल गिलास कितने हुए? बारह हुए। हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं, तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन, इस तरह से जोड़ सकते हैं। या फिर हम एक दूसरा तरीका भी, ये टोटल कितने बॉक्स हैं? चार, और हर बॉक्स में कितने गिलास हैं? तीन, तो चार तीन बारह, तो भी बारह आ जाएगा। और अगर हम इनको जोड़ेंगे तो ये भी बारह ही आएगा, सेम रहेगा। अब आगे यहाँ पर देखो कुछ कप दे रखे हैं, है ना। हम्म, अब सबसे पहले मुझे समूह बताओ कि कितने समूह हैं इनके। एक, दो, तीन, तीन समूह है, है ना। तो यहाँ समूह लिख देंगे। एक समूह में कितने कप है बताओ? तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर, यानी छह, छह इसमें है और छह इस समूह में है। तो छह, छह बारह और छह अठारह, या फिर ऐसे भी कर सकते हैं छह, छह दूनी बारह, छह तिया अठारह, छह गुणा तीन भी कर सकते हैं, या फिर छह जमा छह जमा छह, इनको भी जोड़ सकते हैं, सेम ही रहेगा। कितना आ जाएगा? अठारह कप। टोटल ये अठारह कप है। हमें इस तरह से एक दो तीन इस तरह से काउंट करने की जरूरत नहीं है बच्चों। यहाँ पर जो जमा करना सिखाया गया है वो समूह में चीजों को कैसे काउंट किया जाता है वो सिखाया जा रहा है। देखो समूह इसके तीन थे और हर समूह में छह छह है, तो छह को जो है तीन बार अगर हम जोड़ेंगे, छह जमा छह जमा छह और आ जाएगा अठारह कप। अब इसी तरह से यहाँ देखो कुछ चूड़ियां दे रखी है, है ना। कितने समूह है पहले तो वो देखो कितने समूह है इसके, एक दो तीन चार पांच, तो हम लिखेंगे पांच समूह बना रखे हैं इसके चूड़ियों के। और चूड़ियां कितनी है, एक समूह में कितनी चूड़ियां हैं देखो चार चूड़ियां हैं, है ना। तो क्या करेंगे हम, चार जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार, पांच बार हम चार चार ऐड कर लेंगे, कितना हो जाएगा। या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं चार गुणा पांच, चार का पहाड़ा पांच तक पढ़ लीजिए, चार पंजे बीस, तो यहाँ पर है बीस चूड़ियां आएंगी ये टोटल।
अब यहाँ देखो, ये कान के झुमकों की जोड़ियां दे रखी है, है ना। इसने पूछा है डैश जोड़ियां कान के झुमकों की, कितनी जोड़ियां हैं कान के झुमकों की। हम्म, यहाँ पर देखो कितने पेयर बना रखे हैं इसने, कितने समूह बना रखे हैं, पहले तो हमें ये देखने हैं। हर उसमें एक एक पेयर है, है ना। कितने हैं ग्रुप, कितने हैं इसके, एक दो तीन, ऐसे भी काउंट कर सकते हैं हम। तीन यहाँ है, तीन यहाँ, तीन यहाँ, तीन यहाँ, और इस साइड है चार, यानी कि चार और ये है तीन। यहाँ हम ऐसे भी कर सकते हैं, चार गुणा तीन, चार दिए बारह, तो बारह जोड़े हो गए। या फिर हम इनको ऐसे भी काउंट कर सकते हैं, चार जमा चार जमा चार। यहाँ पर या फिर हम ऐसे भी कर सकते हैं, तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन, यानी तीन तीन जो है चार बार आया है तो वो भी बारह ही होंगे। तो इनका जो जोड़ है वो होगा बारह है। अब यहाँ बाउंड्री में देखिए लिखा है रंग भरो आगे बढ़ो, यहाँ पर रंग भरना है, यहाँ ऑलरेडी रंग भरकर दिखा रखा है। यहाँ देखिए ये रंग भर रखा है ना, जहाँ नहीं भर रखा तीन तीन के पेयर बनाकर आपको रंग भरना है बच्चों, ये काम आपको खुद करना है। अब यहाँ पर देखो रानी की माला, रानी की माला टूट गई, सारे मोती बिखर गए। यहाँ देखो ये रानी है, कितनी उदास बैठी है। क्यों उदास बैठी है पता है? क्योंकि रानी के पास एक माला थी और वो टूट गई है, इसके देखो मोती सारे बिखर गए हैं। यहाँ इसने कहा है तुम पता लगाओ कि ये कितने मोती है, कितने मोती हो सकते हैं बताओ। हम्म, काउंट करना पड़ेगा क्या? क्या करेंगे हम, इसके भी पेयर बना सकते हैं, है ना। या तो हम इनको दो दो काउंट करके भी कर सकते हैं, एक एक जोड़कर जो है वो भी हम इनको गिन सकते हैं कि ये कितने हुए, या फिर हम दो दो के पेयर बना लेंगे और फिर भी इनको जोड़ सकते हैं कि ये कितने हुए, या फिर हम तीन तीन के पेयर बनाकर भी इन्हें जोड़ सकते हैं। ठीक है, ये तीन जमा तीन जमा तीन और तीन ये है ना, कितने हो जाएंगे बताओ? तीन तीन छः, तीन नौ और तीन बारह, बारह मोती हुए। दो दो को काउंट करके देखो, दो दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस और दो बारह, फिर भी ये बारह हैं। तीन को पेयर बना बना कर किए, तीन तीन के जोड़े बनाए तो भी क्या है ये बारह हुए। अगर हम इनको चार चार का करेंगे तो देखो एक दो तीन चार, ये वाले चार, ये चार और ये चार, कितने हुए? चार चार आठ और चार बारह। तो इस तरह से हम किसी भी तरह से इनको गिन सकते हैं। आगे है रानी की सहेलियों ने गिना ऐसे। अब देखो रानी की सहेलियां गिन रही है ना, जैसे अभी मैंने बताया वैसे ही गिन रही है ये। ये रानी की तीन सहेलियां हैं। एक सहेली ने कैसे काउंट किया, एक दो तीन चार, ये चार का एक जोड़ा बना दिया, ये चार और ये एक चार, इन यानी कि चार चार के समूह बना दिए हैं इसने। चार चार के कितने समूह बने? तीन। तो किस तरह से हुए? चार जमा चार जमा चार, तीन समूह बन गए ना, चार चार आठ और चार बारह, तो बारह मोती हुए। अब दूसरी सहेली है ये, रानी की, इसने क्या किया? इसने तीन तीन के समूह बनाए हैं, है ना? तो क्या किया? तीन तीन के कितने समूह बने बताओ? तीन तीन के चार समूह बने, तीन तीन छह, तीन नौ और तीन बारह, तो भी इनका जोड़ क्या आया? बारह आया। अब ये देखो रानी की तीसरी सहेली है, इसने क्या किया? दो दो के जो, जो है वो समूह बनाए हैं इसने, एक दो तीन चार पाँच छह समूह दो दो का बना दिया इसने, दो जमा दो जमा दो जमा दो जमा दो जमा दो, ये देखो छह के बन गए ना। हम्म, दो दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दो बारह हैं। इनके तरीके से तुम भी इन मोतियों को गिनो, तुम्हें कौन सा तरीका आसान लगा? कौन सा तरीका आसान लगा बच्चों वो बताओ। वैसे तो सभी तरीके आसान हैं, है ना, अपनी अपनी जगह सभी तरीके आसान हैं। अगर आपको जो भी तरीका अच्छा लगा हो वो तरीका आप बता सकते हैं। जैसे आपको मान लो चार जमा चार जमा चार ये वाला तरीका आसान लगा तो लिख सकते हैं कि मुझे ये वाला तरीका अच्छा लगा है। अब यहाँ दे रखा है कितनी टहनी कितने पत्ते। यहाँ देखो एक टहनी में पत्ते दो, यहाँ एक टहनी है ये, इसमें दो पत्ते दे रखे हैं। अब यहाँ पर कितनी टहनी है देखो, एक दो तीन चार, टहनी है चार, तो पत्ते कितने हुए? दो जमा दो जमा दो जमा दो, यानी कि दो दो के चार समूह हो गए। ये एक दो तीन चार है ना। दो कितनी बार आया बताओ, कितनी बार आया? दो आया चार बार। अब यहाँ देखो ये टहनी कितनी है, एक दो तीन चार पांच, टहनी कितनी है? पांच है। पत्ते कितने हैं? कितने हैं? दो इसमें जमा दो जमा दो, इसमें से पांच बार दो दो है, है ना। एक ये दो जमा दो जमा दो दो जमा दो, ये गलती से एक्स्ट्रा दे दिया है इसने, तो कितने हो गए? दो कितनी बार आएगा? दो आएगा पांच बार। अब इसी तरह से यहां पर देखो टहनी कितनी है, काउंट करके बताओ, दो दो चार दो छह, छह है ना, टहनी है छह। पत्ते कितने हैं? हम्म, पत्ते कितने हुए? छह और दो दो पत्ते हैं, यानी छह जो है ये टहनी है उसमें दो दो पत्ते हैं, यानी दो जो है वो छह छह जो है छह बार आया है, दो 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 है ना। तो कितने पत्ते हो गए ये टोटल काउंट करके बताओ, बारह पत्ते हुए। दो कितनी बार आएगा इसमें? दो जो है छह बार आएगा। देखो एक दो तीन चार पाँच छह, छह बार दो दो दो, ठीक है। अब आगे छुटकी का सवाल, क्या आप बता सकते हैं कितने लोग अपने जूते यहाँ छोड़ गए हैं? अब यहाँ पर देखो बच्चों कुछ जूते दे रखे हैं, आपके घर में भी इस तरह से जूते मिलते हैं, आप उन्हें भी काउंट करके देख सकते हैं कि आपके घर में टोटल कितने जूते हैं। और आप मंदिर में जाते हैं तब भी आपको इस तरह से ही दिखाई देते हैं, है ना। अब ये जूते बताओ कि कितने हैं, यहाँ पर कौन कौन कितने लोग जूते छोड़ कर गए हैं, ठीक है। अब देखो पेयर होता है जूते का, तो एक ये वाला है और एक ये, तो एक हो गया ये, ये और ये मिलाकर ये दो हो गए, है ना? और ये और ये वाला मिलाकर तीन हो गए। अब एक तो है ये और ये वाला मिलाकर चार जोड़ी हो गई। और बताओ हम्म ये वाली चप्पल और ये वाली चप्पल हो गई पांच, एक ये और ये मिलाकर हो गए छह। कितने जोड़ी हो गए ये? ये छह जोड़ी जूते हो गए, यानी कि पेयर में होते हैं। या हम ऐसे भी कर सकते हैं, इनको आप वैसे काउंट कर लीजिए कितने हैं ये देखो, दो, दो चार, दो छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, है ना? तो बारह ये जूते हैं और एक जोड़ी जूते में दो ये जूते होते हैं, है ना? दो का पेयर होता है एक, तो छह पेयर हो गए ये। अब यहाँ इसने पूछा कितनी जोड़ी जुराबे टंगी हैं। अब जुराबे देखनी कितनी जोड़ी, जोड़े में बतानी, जोड़े में दो आती है ना, तो देखिए एक जोड़ी तो ये हो गई, एक ये हो गई दो, एक जोड़ी ये तीन, ये हो गई चार, ये है पांच, ये छह और ये है सात। कितनी जोड़ी हो गई ये? सात जोड़ी जो है वो जुराबे टंगी हुई है यहाँ पर। अब यहाँ देखो इसने लिखा है डिब्बे में कितने। मीना हर रोज एक डिब्बे में एक एक के तीन सिक्के डालती है। ये मीना है, देखो इसने डिब्बा ले रखा है, हर रोज एक एक के तीन सिक्के डालती है। यहाँ देखो इसने तीन सिक्के डाले, पहले दिन तीन सिक्के डाल दिए, दूसरे दिन तीन जमा तीन कितने हो गए? तीन जमा तीन डालेगी कितने हो गए? छह। तीसरे दिन तीन जमा तीन जमा तीन कितने होंगे बताओ? हम्म नौ। चौथे दिन कितने हो जाएंगे? बारह है। और अगले दिन कितने होंगे पांचवें दिन? पंद्रह है। इसी तरह से आपको ये संख्याएं काउंट करके लिखनी है कि हर रोज डालेगी यहाँ तक कितने सिक्के उसके पास हो जाएंगे। ये काम आपको खुद करना है, करोगे मुझे बताओगे? चलो बताओ फिर, इसमें कितने होंगे? हम्म अठारह है, वेरी गुड। इसमें इक्कीस, इसमें कितने होंगे? चौबीस, वेरी गुड। इसमें बताओ कितने होंगे? तीन और जोड़ दो चौबीस में, हाँ सत्ताईस। और इसमें कितने होंगे बताओ? हम्म तीस। और ये दसवां दिन होगा उसका, है ना? पांच दिन यहाँ है, पांच यहाँ पे, पांच पांच दस। ये कहते हैं पांच दिन में कितने सिक्के जमा हुए? पांच दिन में कितने होंगे? देखो ये पांचवा दिन था, पंद्रह सिक्के जमा हुए, पंद्रह सिक्के। अब इसे कहा है दस दिन में कितने सिक्के जमा हुए? दस दिन में टोटल, ये दसवां दिन था, कितने हुए? तीस सिक्के। यहां लिखेंगे तीस सिक्के।
तुम भी ऐसे सवाल बनाओ और अपने साथियों से पूछो, जैसे आप रोज एक एक के चार सिक्के डालते हो तो पाँच दिन में कितने सिक्के होंगे? ठीक है, ये काम आपको खुद करना है बच्चों, आप अपने दोस्तों के साथ भी ये गेम खेल सकते हैं। आगे छुटकी का सवाल, आगे बढ़ाओ। अब यहाँ देखो, इनको आगे बढ़ाना है, ये क्या दे रखा है, ये तीर का निशान दे रखा है, रेड कलर में है, ये ब्लू कलर में है। इसने क्या किया है, एक बार ये ऊपर की तरफ तीर का निशान है, दूसरे में क्या है, नीचे की तरफ, फिर ऊपर की तरफ तीर का निशान, फिर ये नीचे की तरफ। अब की बार कहाँ आएगा, ऊपर की तरफ जो है वो तीर का निशान आएगा। और आप सभी बच्चों को भी क्या करना है, इस तरह से इनको कंप्लीट करना है। ये देखिए, ये देखिए, ठीक है, और इनमें कलर भी भरना है बच्चों, ओके। ये देखिए, जैसे मैंने कंप्लीट किया ना, ऐसे ही आपको करना है, लेकिन मैंने कलर नहीं भर रखा है, बस आपको कलर भी भरना है इसमें। अब यहाँ देखो बिंदु दे रखा है, एक डॉट दे रखी है, एक बिंदु है, इसमें दो बिंदु, फिर तीन बिंदु, यहाँ पर एक बिंदु। अब नेक्स्ट में क्या आएगा, नेक्स्ट बॉक्स में, हम्म, यहाँ पर आएंगे दो बिंदु, यहाँ पर आएंगे कितने बताओ शाबाश, तीन बिंदु, और फिर वही पैटर्न यहाँ आएगा एक बिंदु, फिर आएंगे दो बिंदु। तो इस तरह से ये पैटर्न चलता रहता है। तो बच्चों यहाँ बाउंड्री में भी कुछ दे रखा है आपके लिए, क्या दे रखा है बताओ, कुछ स्टार्स दे रखे हैं ना। आपको क्या करना है, बॉर्डर पर जो भी ये स्टार्स दे रखे हैं इनको समूह में बनाना है। जैसे चार का समूह बनाइए, ऐसे चार का समूह बना दिया, ये ये चार का बन गया। यहाँ पर देखिए ये ये चार चार का समूह बन गया। या तीन का समूह बनाना है तो देखो ये तीन स्टार का समूह बन गया। इस तरह से ये काम आपको खुद करना है। तो बच्चों हम फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।